हाई गाईज मैं विनो तो आप देख रहे हैं एट्टा की गुड़ी चैनल आज की इस वीडियो में आपको बताने वुलाऊं कि आप रेलमी 11 Pro Plus 5G में एपस हाइड कैसे करेंगे चलिए आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको सेटिंग मैंने सबसे पहले आपको सेटिंग पर क्लिक करते हैं इस पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा से नीचे आना है यहाँ पर आपको एक ओप्सन में जाएगा प्रेवेसी का आपको इस पर क्लिक करना है इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको hide apps पर click करना है इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको अपना privacy password एंटर करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आपकी phone की सारी apps आ जाएंगी यहाँ से आप किसी भी app को hide कर सकते हैं जैसे friends मुझे music app को hide करना है तो यहाँ पर आपको right side में enable का symbol मिल जाएगा So guys, आपको setting को enable कर देता हूँ इस setting को enable करने से पहले अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like and share कीजिगा और guys हमारे channel को जरू subscribe कीजिगा So guys, मैं setting को enable कर देता हूँ इस setting को enable करने से पहले अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like and share कीजिगा और guys हमारे channel को जरू subscribe कीजिगा So guys, मैं setting को enable कर देता हूँ इसको enable करने के बाद यहाँ पर आपको settings पे click करना है इस पे click करने के बाद यहाँ पर आपको अपने access code को set करना है Access code को set करने के लिए यहाँ पर आपको enter करना Hashtag1234 Hashtag आप बीच के 4 नंबर है वो अलग भी डाल सकते है बड़ guys, आपको आगे पीछे Hashtag लगाना जरूरी है उसके बाद यहाँ पर आपको right side में done पर click करना है Done पर click करने के बाद यहाँ पर आपको again done पर click करना है Done पर click करती guys, आपकी app पूरी तरीके से hide हो जाएगी और अगर आपको किसी दूसरी app को hide करना है तो यहाँ पर आपको right side में symbol को enable कर दे रहे हैं इसको enable करती ही guys आपकी app भी hide हो जाएगी So guys इस तरीके से आप apps को hide कर सकते हैं अब मैं आपको check करके दिखाता हूँ कि guys मेरी app hide हो नहीं So guys यहाँ मैं home screen पर आ गया हूँ subscribe कीजिएगा तब तक के लिए बैबेटर थैंक्यू